अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब कर लीजिए। साथ ही बेल आइकन के बटन को दबाकर Power Of Knowledge के नए वीडियोस को सबसे पहले पाइए।
हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, इस video में मैं आपको comparison करके बताने वाला हूँ Himalaya baby lotion और Himalaya baby powder के बारे में। दोस्तों, इन दोनों में से आपको आ, कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए अकॉर्डिंग टू मी, मतलब मेरे अकॉर्डिंग कौन सा प्रोडक्ट आपके बच्चों के लिए ज़्यादा सेफ़ है, मैं ये बताने वाला हूँ इस video में। तो video के आखिर तक बने रहिएगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। दोस्तों ये जो है ये बेबी लोशन है और ये baby powder है। दोस्तों लोशन जो है आप जानते हैं कि लोशन को जो है बेबे को शॉवर वगैरह देने के बाद में आप इसको लोशन को यूज़ करते हैं। पाउडर को भी वैसे ही यूज़ करते हैं, बेबी को शॉवर वगैरह या नहलाने के बाद में आप इसको दे सकते हैं। लेकिन दोस्तों इन दोनों में जो मेन पॉइंट है वो मैं आपको बताना चाहता हूँ अकॉर्डिंग टू मी कि आप जो है अपने बेबी को ज़्यादातर लोशन ही लगाएँ। उसका रीज़न, सबसे बड़ा रीज़न दोस्तों ये है कि ये जो पाउडर है इसके अंदर जो है ना छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं। तो ऐसा हो सकता है दोस्तों कि जब कभी भी आप अपने बेबी को पाउडर वगैरह लगा रहे हो तो वो पार्टिकल्स जो है ना बेबी इनहेल कर सकता है। हो सकता है कि बच्चे के अंदर नाक के थ्रू जो है वो चला जाए और बेबी को जो है सांस लेने में दिक्कत हो सकती है। इसीलिए दोस्तों मैं कहता हूँ कि मेरे अकॉर्डिंग जो है वो बेबी लोशन जो है वो ज़्यादा जो है ना सेफ़ है कंपेयर टू baby powder के। पाउडर जो है दोस्तों उसमें पार्टिकल्स होते हैं, अगर वो बच्चे के नाक में अगर जाते हैं तो उसको सांस लेने में जो है तकलीफ़ हो सकती है। ये एक आ, मैं अपने अकॉर्डिंग से बता रहा हूँ दोस्तों। आपकी क्या राय है, आप भी अपने कमेंट ज़रूर मुझे करिए कि इन दोनों में से जो है वो आप आ, किस किसको ज़्यादा सेफ़ मानते हैं। वैसे तो दोनों दोनों ही सेफ़ है दोस्तों। जो मैं बता रहा हूँ वो इन्हेलेशन के अकॉर्डिंग बता रहा हूँ, यानी अगर बच्चा इन्हेल कर लेता है तो उसको प्रॉब्लम हो सकती है। वैसे तो दोनों सेफ़ ही हैं, लेकिन compare to both of these मैं ये कहूँगा कि बेबी लोशन जो है वो ज़्यादा बेबी के लिए रिकमेंडेड होना चाहिए। लेकिन पाउडर भी आप यूज़ कर सकते हैं। पाउडर को यूज़ करना है तो बॉडी पर यूज़ कीजिए और लोशन को जो है वो आप फेस पर भी यूज़ कर सकते हैं। पाउडर को जो है वो आपको यूज़ करना है तो फेस पर मत यूज़ करना बेबी के, और लोशन को यूज़ करना है तो आप फुल बॉडी में कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो दोस्तों यही एक पॉइंट था जो मेरे अकॉर्डिंग मुझे ऐसा लगता है कि लोशन को ज़्यादा यूज़ करना चाहिए बेबी के लिए पाउडर के comparison में। पाउडर को यूज़ करना है तो बॉडी पर यूज़ कीजिए और लोशन को तो आप फुल बॉडी में फेस पर भी यूज़ कर सकते हैं। तो आपकी राय क्या है दोस्तों इस video में, आ, मुझे बताइए कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मुझे कमेंट करके कि आपको क्या लगता है कि दोनों में से कौन से प्रोडक्ट जो है वो बेबी के लिए ज़्यादा यूज़फुल और बेनिफिशियल हो सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले video में। Till then take care, bye bye.